हेलो फ्रेंट्स, वेलकम बैक, कैसे हैं आप लोग, स्वागत है आपका मेरे चैनल पर अमित तल्डा क्लास है, मैं उमित तल्डा आपका फ्रेंड फिलोसोफर एंड गाइड, ये वीडियो प्यॉरली न्यू सिलेबिस स्टूडेंट्स के लिए है, कि सबसे बढ़ा सवाल कि तीन सब्जेक्ट्स, न्यू सिलेबिस में, MCQ हो जाएंगे, OMR बेस्ट हो जाएंगे, तो जो नोटिफिकेशन आया था, या जो मीटिंग, ICSI, Central Council की हुई थी, जो मिनिट्स थे उसमें, कहीं भी निगेटिव मार्किंग के बारे में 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 नहीं था, ना बाद में जो न देखने लग गये थे, कि यार चलो, निगेटिव मार्किंग नहीं होगी, और आसान हो जाएगा, MCQ आना ही आसान हो जाएगा थोड़ा सा, और अगर निगेटिव मार्किंग नहीं रहती है, तो थोड़ा और, मतलब, इसी तो नहीं बोलूँगा, थोड़ी सी डिफिकल्ट लेवल कम हो जाएगे, in spite of MCQ, in spite of whatever the pattern may be, CS executive tough ही है, number of subjects 8 हो गये है, और लेवल अभी भी भी बहुत हाए है, चीक है, तो कहीं लिखा नहीं था, बच्चे पूछ रहे हैं, हम logically answer दे भी रहे हैं, या जो intention होता है, ICSI का normally वो हम, normally बताते हैं, जो past में हो चुका है, या जो हो र normal जैसे complaint race करते हैं, ICSI portal पे बैसे मैंने race किया है, और काफी बच्चों ने call करके भी पूछा है, तो हर जगह से एक answer cross confirm हो रहा है, इसलिए मैंने ये video सोचके, सोचा कि आपको मैं बता दो, कि अब क्या आपको सोचके preparation करनी है, officially I don't know, इस पे separately एक notification आएगा कि नहीं, कि institute already notification द available है, तो क्या है अपन देखते हैं, तो ये मैंने आपका जो complaint या grievance redressal का जो आपका smash portal का है, उसमें मैंने race किया था, तो पहले उन्होंने मुझे वही link भेजा कि उनका जो notification था, पर उसमें तो लिखा ही नहीं था, कि negative marking है या नहीं है, positive negative कुछ भी नहीं लिखा था, और फ फिर उन्होंने clear जवाब दिया है, no negative marking, ठीक है, तो खुश होने का एक reason है आपके लिए, जो new syllabus दे रहे हैं, कि no negative marking, तीन subjects MCQ है, taxation, आपका corporate accounting, और एक है SFM, ठीक है, strategic and financial management, ये तीन subject आपके MCQ है, और without any negative marking, तो ये बहुत अच्छा मेरे ख्याल से pattern हो जाएगा, और थोड़ा pass होना थोड़ा पहले से तो आसान हो जाना चाहिए, because negative marking नहीं है, और MCQ है, जो practical subjects है, जो कभी complete ही नहीं होते, SFM में भी काफी practical content है, corporate accounting और costing जो इसके अंदर है, वो भी काफी practical है, तो practical का tension ये होता है, कि पूरे-पूरे workings बनाने पड़ते हैं, time नहीं होता है, बर तो आप अब उसका इतना tension नहीं है, थेरी काफी आएगी, इसमें अब MCQ में है, तो थेरी आएगी आएगी, और practical भी थोड़े से limited आएंगे और limited level के होंगे, और आपको लिखना नहीं है, आपकी speed का इहां इतना relevance नहीं है, written paper में speed का relevance बहुत जादा होता है, handwriting, presentation, हर चीज का relevance होता ह जैसे कि आप old syllabus में देखी रहे हो, company accounts लोगा solve ही नहीं होता, 80 marks काई हो पाता है, 20 marks तो वैसी निकल गए, तो अब आप full paper attempt कर पाओगे, और उपर से negative marking का भी डर नहीं है, तो आप पूरा attempt कर सकते हो, बर बर, तो कहीं न कहीं positive है, कहीं न कहीं फाइदा ही होगा, नुकसान तो होने वाला नहीं है, और वैसे भी जैसे अगर आप देखोगे technically तो non core subjects है, accounts और SFM, taxation में GST आता है, वो आपका core subject है, वो क्यूं MCQ है, यह बहुत बड़ा सवाल है, जो हर teacher के मन में है, कि core subjects को at least MCQ नहीं करना था, accounts और SFM ठीक है, आपके core subjects में नहीं आता है, तो वो MCQ च खुशी किसी और से बरदाश नहीं होगी, जो old syllabus वाले student है, अब उनके मन में आग लगेगी, कि sir हमारे भी MCQ है, हमको तो negative marking है, institute ने हमारे भी negative marking हटा नहीं चाहिए, तो yes आप apply कर सकते हो, क्योंकि disparity हो गया, एक ही level के papers है, और एक में negative marking है, एक में नहीं है, तो यह definitely disparity है, औ और आपको, आप लिख सकते हो institute को, लिखने में कोई problem नहीं है, मानेंगे कि नहीं, वो अलग बात है, चीक है, तो आप लिखो, जो भी board of discipline है, या जो भी respective authority होगी, या board of, जो यह होता है, क्या बूलते है, board of studies, उसको आप लिख सकते हो, और उनको request कर सकते हो, क्योंकि new syllabus में negative marking नहीं है, तो old में क्यों है, उसका क्या logic है, क्यों उसको आप remove नहीं करते, ऐसा मत लिखना की sir, new में भी लाओ, समझ में आ रहा है, किसी का आप काम बिगाड़ना नहीं, किसी का काम बन रहा है, तो उसको बिगाड़ो मत, आप बस request करो कि new में नहीं है, तो old से भी आप कुछ ना क्या लिखना है, मैं सिर्फ guide कर रहा हूं, मैं किसी को लिखके नहीं देता ना कुछ बताता हूं जादा, चीक है, आप personally लिखो आपको जो भी issues है, आपको क्यों लगता है कि negative marking हटनी चाहिए, वो आप अपने feelings, अपने जो भी point of view है, वो आप उसमें लिख सकते हो और apply कर सकते हो, और wait and watch वाली situation होगी, result तक might be institute कुछ declare करे, बरोबर, क्योंकि software से checking होती है, या system से checking होती है, तो उसके logics भी change करने पड़ते हैं, अभी negative marking है, तो automatic check होता है, तो उसमें काफी institute के तरफ से भी commitments होती है, चीक है, तो institute देखते हैं, क्या होता है, वैसे भी December Old syllabus का last attempt है, तो थोड़े chances कम ही है, थोड़े chances कम ही है, चीक है, पर आप अपनी मन की तसली के लिए, लिख लेना और पड़ाई पर लग जाना, ठीक है, तो ये update था, new syllabus students के लिए, जो December 2019 का attempt या onwards कोई भी attempt दे रहे होंगे, तो आपको तीन subject MCQs हैं, और उसमें कोई भी negative marking नहीं है चीक है, तो ये thank you बोलने का समय है, ICSI को, और definitely you should be grateful to institute कि उन्होंने ऐसा किया है, और आपको काफी इससे convenience होगा, वो आपको समझ में आएगा, जैसे से आप पढ़ाई करोगे, जैसे से आपके exam सामने आएगी, तो आपको समझ में आएगा कि MCQ with no negative marking से कितना relief मिलता है, चीक